दोस्तों, bank nifty और nifty में क्या गिरावट की शुरुआत हो चुकी है? क्या bank nifty अब क्रैश होने वाला है? दोस्तों, क्या nifty अपना टॉप दिखा चुका है? दोस्तों, अगर आप सभी के मन में ये सब डाउट हैं तो आज की वीडियो में मैं आप सबके डाउट क्लियर करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार, स्वागत करता हूं Prabhat Trading Service में। आज की वीडियो में मैं आपको nifty bank nifty के इंपॉर्टेंट लेवल बताने वाला हूं नाइन्थ ऑफ जुलाई 2021 के लिए। इसी के साथ दो stock लेके आया हूं जो कि कल आपको बढ़िया मोमेंटम दिखाएंगे। अच्छा, मैं टिप्स नहीं दे रहा हूं, मैं क्या करूंगा, मैं उन stock के पीछे का analysis समझाऊंगा कि मैं उनको किस बिहाफ पे चूज कर रहा हूं। तो वीडियो की बहुत इंटरेस्टिंग, मैं अपने प्रीवियस stocks का रिव्यू भी देने वाला हूं अपने, और मैं अपने टेलीग्राम stocks का रिव्यू भी देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। वीडियो का एम रखते हैं 2500 like. Let's get into the video. दोस्तों, हम आ चुके हैं bank nifty पे। देखिए, अब bank nifty आ, मतलब ऊपर से काफ़ी ज़्यादा गिरावट दिखाई है bank nifty ने, राइट, 600 पॉइंट की। अब मैं इन लेवल पे शॉर्ट करने का प्रयास नहीं करूंगा, क्योंकि दोस्तों देखो यहाँ पे मैं शॉर्ट करके फंस सकता हूँ। फर्स्ट तो मैं फंस इसलिए सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट पे आ चुका देखो bank nifty, ये ये सपोर्ट, राइट। तो I fresh short bank Nifty कितने के नीचे, 35,100 के नीचे, ठीक है। मैं फ्रेश सेल करके चलूंगा 35,100 के नीचे, ठीक है, नीचे के टारगेट के लिए। अदरवाइज मैं क्या करके चलूंगा, बाय करके चलूंगा। अब देखो दोस्तों, थोड़ा सीखने का प्रयास करो, अब कैसे ऊपर जाएगा हमारा bank nifty. ऊपर से एक लाइन आएगी, ठीक है, देखना ऊपर से एक ऐसे रेजिस्टेंस आएगा, ठीक है, यहाँ पे एक रेंज डेवलप होगा। अगर ये रेंज सपोर्ट यहाँ पे करेगा, रेंज बन गया, रेंज बनने के बाद अब देखिए यहाँ पे क्या करेगा, ये रेंज बनाएगा। रेंज बनने के बाद ब्रेकआउट देगा, हमको बाय करके चलना है, ये रणनीति है। यानी मैं यहाँ पे वेट करूंगा मेरे bank nifty को, मतलब मैं देखूंगा पहले 35,100 के जब तक ऊपर रहता है, हमको अगर सस्टेन करते हुए दिखता है तो मैं बाय करके चलूँगा bank nifty को, यानी जब तक bank nifty 35,100 के ऊपर रहता है, ठीक है। तो यहाँ लिखता हूँ मैं आपको bank nifty का बाय अबव 35,100। अगर हल्का फुल्का डिप मिलता है किसी वजह से, आपको बाय करके चलना है। एसएल क्या रहेगा 35,030 का, टारगेट वन रहेगा 35,300 का, सेकंड टारगेट 35,500 का। ये दो टारगेट रहेंगे bank nifty में फॉर श्योर। ऊपर से एक रेजिस्टेंस आएगा, यहाँ पे ब्रेकआउट होगा और ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ तक पहुंच जाएगा ये फॉर श्योर, राइट, ओके। ये रणनीति है। और अगर bank nifty 35,500 के ऊपर पहुंचा तो फॉर श्योर एक ये रेंज बन जाएगा, जैसे सस्टेन किया, फिर ये रेंज, फिर ये इस इस प्रकार से ट्रैवल करेगा, फिर ये अगर रेंज टूटा तो फिर से हमारा bank nifty 36,000 के आसपास आ जाएगा। ये रणनीति है। आज एक्चुअल में क्या हुआ, नो डाउट सब कैसे हिट हुए होंगे दोस्तों। आज मार्केट आप कह सकते हैं एक बहाने से गिरा है, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा बायर्स यहाँ पे एक्टिव हो, एक्टिवेट हो चुके थे, तो मार्केट ने क्या किया है, कमज़ोर बायर्स को सिस्टम से बाहर आ, क्या कर दिया, आउट कर दिया है। अब मार्केट पॉज लेगा, पॉज लेने के बाद एक नेक्स्ट रैली भरेगा यहाँ से फॉर श्योर, ठीक है। ये रणनीति है कल के लिए bank nifty में, ये मेरी रणनीति है, ठीक है। मैं इस प्रकार से मतलब मैं ये सोच रहा हूँ।
और अगर मैं ठीक रहा तो फॉर श्योर ये देखो, ये जैसा हमको ऐसा देखने को मिला है ना, फॉर श्योर यहाँ पे हमको वैसे देखने को मिलेगा। देखो चीज़ों को समझने का प्रयास करो यार, शॉर्टकट तरीके मत अपनाओ। मैंने ये देखा है मैं, और ये मेरा अनुभव बोलता है कि यहाँ भी ऐसे चीज़ें होके ऊपर जाएंगी for sure. This is called continuation pattern, इसको आप लिख सकते हो। अगर हम बात करें nifty का, देखो भाई nifty में 900 के ऊपर मैंने बाय बताया था, 15,900 के ऊपर बाय नहीं हुआ। मैंने बोला था कि 10 मिनट कैंडल अगर सस्टेन करता है पंद्रह हज़ार, अ, अ, तीस के आसपास आपको बाय करके चलना है। वो एक्चुअल में हमको नहीं देखने को मिला फॉर श्योर, ऐसे लेट हुआ। अब सुनिएगा, अब nifty देखो क्लियर कट मैं आपको, अ, काफ़ी दिन से बोलते आ रहा हूँ कि देखो रेंज प्ले आउट करने का प्रयास करना है, ठीक है। ये देखो रेंज प्ले आउट ही हो रहा है ना, राइट। अभी हमको क्या करके चलना है, nifty जब तक ऊपर रहता है 15,650 के ऊपर बाय करके चलना है, ठीक है। तो बाय अबव 15,650, एसएल क्या रहेगा 15,620 का, टारगेट वन रहेगा 15,000। अगर डिप मिलता तो की बात कर रहा हूँ मैं, मान लो यहाँ पे, यहाँ पे भी अगर डिप मिल जाए तो ठीक है, यहाँ तक आपका टारगेट रहेगा 15,720 का, सेकंड टारगेट रहेगा 15,750 का। ये रणनीति रहेगी nifty में, ओके। अब देखो यहाँ पे nifty इकट्ठे ऐसे नहीं चल जाएगा, ठीक है। Market has to make some range, ये नीचे आएगा ऐसे रेंज बनाएगा, ऊपर से फिर आपको एक लाइन ड्रॉ करनी होगी और जैसे ही वो लाइन तोड़ेगा, जैसे ही वो रेंज बनाएगा, फिर ऊपर साइड निकल जाएगा, फिर 15,900 के आसपास निकल जाएगा हमारा nifty. ये रणनीति है nifty में। मैं nifty में फ्रेश शॉर्ट सेल अभी करने का सलाह नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको nifty में आपको फ्रेश, सुनो आप सुन लीजिए, फ्रेश आपको सेल तब करके चलना जब आपका nifty 15,650 के नीचे क्लोज हो जाए। यानी ये देखो सपोर्ट पहला सपोर्ट, दूसरा इधर सपोर्ट टूटता है तो ये आपको सेल करके चलना है। ये क्लियर कट रणनीति है मेरी nifty में। दोस्तों अगर हम बात करें कौन सा कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं, देखो यहाँ पे आप 35,200 का कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं, ठीक है। अ, 450 के आसपास आपको मिल जाएगा ये फॉर श्योर, राइट। यानी मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, जब हमारा bank nifty पैंतीस हज़ार एक सौ का लेवल सस्टेन करेगा, ये आपको कॉल ऑप्शन अच्छा प्रॉफिट दिला सकता है, टारगेट 500 के होंगे, राइट। ये रणनीति है nifty bank nifty में। दोस्तों हम जान चुके हैं nifty bank nifty का भी। चलिए हम जानते हैं कल के दो stock. जो पहला stock है हमारी लिस्ट में उसका नाम है, जो आपका पहला stock है उसका नाम है H A L. H A L को बाय करके चलना है। दोस्तों आज मैंने आपको एच ए एल दिया था, right. Hit the like button अगर आपने प्रॉफिट बनाया है तो एच ए एल में देखो ब्रेकआउट दे चुका है। Now we can make a one good strategy that is previous day high, right. यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेकआउट दे चुका है, ठीक है। अब देखो 5-4 मिनट के चार्ट पे आता हूँ मैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बहुत ही शानदार चीज़, यहाँ पे एक बहुत ही शानदार सा चीज़ बन रहा है, ये बन रहा है एक रेजिस्टेंस, ठीक है। ये वाला देखो टॉप का, ठीक है, ये वाला इधर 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 इधर, ठीक है। अब हमको बाय करके चलना है 1156 के ऊपर, ठीक है। तो बाय अबव 1156 के ऊपर एसएल क्या रहेगा 1150 का, टारगेट वन रहेगा सिक्सटी एट का, सेकेंड टारगेट रहेगा आपका इलेवन हंड्रेड सेवेंटी थ्री का, ये रहेगा। देखिए हो सकता है कल सेकंड हाफ में प्रॉफिट बुकिंग आ जाए इसमें, तो आप मॉर्निंग में मोमेंटम कैचअप करने का प्रयास करिएगा, चीज़ों को थोड़ा समझने का प्रयास करिए। आज बहुत चढ़ भी चुका है, कल भी एक फॉलो थ्रू बाइंग हमें देखने को मिलेगी। हो सकता है एक बजे के आसपास प्रॉफिट बुकिंग हमें दिखा, देखने को मिल जाए, तो जो भी आपको मिले आप लेके बाहर आ जाइए, एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। सेकंड stock जाने उससे पहले दोस्तों, अगर आप मार्केट में एक नए ट्रेडर हैं और अपना करियर बिल्डअप करना चाहते हैं stock market में, और अगर आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, तो Prabhat Trading Service आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रही है एक प्रोफेशनल ट्रेडर और इन्वेस्टर बनने का। हमारा 10 तारीख को, 10 जुलाई को एक ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच स्टार्ट होने जा रहा है दोस्तों, जिसमें हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप काम कर सकते हैं इंट्राडे में, शॉर्ट टर्म में, पोजिशनल में, स्विंग में, लॉन्ग टर्म में एंड फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में। तो अगर आपको इस बैच में, अगर आपको इस कोर्स में एनरोल करवाना है तो आप इस बोर्ड लाइन नंबर पे हमको व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप बिना पायलट का पढ़ाई और ट्रेनिंग की आप प्लेन आप नहीं उड़ा सकते, उसी प्रकार से आप मार्केट को ड्राइव नहीं कर सकते बिना मार्केट का नॉलेज लिए। नए लोग क्या करते हैं, यही लोग करते हैं, आते हैं मेरे को ट्रेडर बनना है, right, without having any knowledge, इसीलिए वो क्रैश हो जाते हैं, इसलिए उनका कैपिटल पूरा वाइप आउट हो जाता है। <laughs> तो अगर आपको भी चाहिए stock market का पूरा संपूर्ण ज्ञान बेसिक से लेकर एडवांस, तो इस ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच में अपना इनरोलमेंट करवा सकते हैं। सेकंड stock का नाम है बर्जर पेंट। देखिए दोस्तों, बर्जर पेंट को बाय करके चलना। देखो एक्चुअल में मैं आपको थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूँ। देखो डेली के चार्ट पे अगर मैं आपको शो करूँ, डेली के चार्ट पे तो क्लियर कट ना ब्रेकआउट है, आप देख सकते हैं ब्रेकआउट है। ब्रेकआउट देने के बाद गया ऊपर, ठीक है, यहाँ पे होल्ड किया। होल्ड करने का मतलब कल हो सकता है एक प्रोबेबिलिटी है मेरे ख्याल से मोमेंटम आना चाहिए ऊपर साइड, ठीक है। Now it is we have to go for the buy once it close above. देखो एक तो ये रेजिस्टेंस और एक ये रेजिस्टेंस, ठीक है, सॉरी इसको हम अंडू करते हैं, ये रेजिस्टेंस, ठीक है। देखो पहला रेजिस्टेंस, ये दूसरा, ये ये पहला, दूसरा, तीसरा, तीन हो गया। तो कल के डेट में बाय करके चलना हमको 843, 44 के ऊपर, ठीक है। तो बाय अबव 844, राइट। एसएल क्या होगा 840 का, टारगेट वन होगा 8 कितना 53 का, टारगेट टू होगा आपका 855 का। ये दो टारगेट रहेंगे बर्जर पेंट में। I hope चीज़ों को समझने का प्रयास करें। पाँच और दस मिनट की कैंडल क्लोज होने दीजिएगा तभी बाय करिएगा, ऐसे उछाल कूद मत करिए, ठीक है। मार्केट आप थोड़ा सीरियस लीजिए, राइट। दोस्तों हम कर चुके हैं पूरी analysis. चलिए जानते हैं हम अपने प्रीवियस stocks. हमने आपको देखो यूट्यूब पे कौन सा stock दिया था, एक हमने आपको stock दिया था दीपक नाइट्राइट, अच्छा चला, ठीक है। हमने आपको बाय बोला था कि देखो भाई पाँच दस मिनट की कैंडल जब क्लोज हो जाए कितने के ऊपर, प्रीवियस डे हाई यानी नाइनटीन फोर्टी के ऊपर मैंने आपको, सॉरी फिफ्टी के ऊपर मैंने आपको बाय बताया था। फिफ्टी के ऊपर बाय होते ही ओ my God seventy five तक गया था, अच्छा चला। अगर हम बात करें हिंडाल्को की, हिंडाल्को आज एग्जीक्यूट नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बाय बोला था 95 के ऊपर, that's so simple. चलिए अगर हम बात कर, चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने टेलीग्राम वाले stocks पे। देखिए हम बात कर लेते हैं किसमें हमारा स्टॉप लॉस गया, किसमें हमको लॉस हुआ। देखिए फोर्स मोटर में दो बार हमको आ, हमको लॉस हुआ, ठीक है।
मोतीलाल ओसवाल गया था ऊपर, सात आठ, सात पाँच छः रुपया दे रहा था, लेकिन धड़ाम से नीचे आ गए, वोलेटाइल था पूरा मार्केट। के एस बी पंप में हमको थोड़ा सा लॉस लेकर निकलना पड़ा, उतना नहीं असल हिट नहीं हुआ था। ब्रिगेड में क्या हुआ, स्मॉल सा प्रॉफिट हुआ, ठीक है। देखिए अब काफ़ी लोग यहाँ पे ट्रोल करने आ जाएंगे, सर आप अच्छे ट्रेड नहीं देते हो। देखिए मैं अभी इससे पहले बहुत बढ़िया बढ़िया ट्रेड दे रहा था, तब तो कुछ कोई लोग नहीं बोल रहे थे, बहुत कम लोग बोल रहे थे, ठीक है। देखिए बोलना बहुत आसान है, बात ये है, राइट। और क्या कहते हैं, लोगों को लगता है बस ये आसान काम है। देखिए हम आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मेहनत कर रहे हैं इतनी, राइट। उसमें से दो तीन ट्रेड ऐसे होंगे जब मैं आपको दूंगा तो, ठीक है। और थोड़ा मार्केट भी आज अपोजिट था, राइट। तो देखो हमको सपोर्ट चाहिए ताकि हम आपके लिए और बढ़िया से बढ़िया ट्रेड ला सकें। कुछ लोग, मैंने कमेंट पढ़ा था, लाइक कुछ लोग ऐसे बोलते हैं, बट मेरे को उससे कोई केयर नहीं है। बट हाँ, मैंने आपको बहुत प्रॉफिटेबल stock दिए आज, जैसे A U small finance bank बहुत बढ़िया गया, ठीक है। मेरे प्रॉफिट बुक करवाने के बाद भी हैप्पीएस्ट माइंड्स लाजवाब ट्रेड था दोस्तों, शानदार धमाकेदार ट्रेंड भी अच्छा गया था, अच्छा प्रॉफिट मिला। और एच ए एल की क्या मैं बात करूँ, H A L one of the best stock है आज का, राइट। ये जलवा है भाई हमारा। तो अगर आपको जुड़ना है हमारे टेलीग्राम में, आप जाकर जुड़ सकते हैं। <laughs> अगर आपको सीखना है, समझना है, क्योंकि ऐसे अगर आप टिप्स के पीछे भागेंगे तो टेलीग्राम हमारा हेल्प नहीं कर पाएगा, ठीक है। मैं ट्राई करता हूँ आपको प्रॉफिटेबल ट्रेड देने का, राइट। ये चीज़ें हैं। तो अगर आपको जुड़ना है दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट मैं ट्रेड देता हूँ, ठीक है, सबसे बेस्ट ट्रेड देता हूँ मैं आपको बता दूँ, राइट। तो आप जुड़ सकते हैं और हम हर दिन इम्प्रूव करने का प्रयास कर रहे हैं। आज के लिए इतना ही। मैं चाहूँगा आप लोगों को लाइक करके, कमेंट करके हमारा मोटिवेशन जरूर बढ़ाएं। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद आप सभी को।